Hello Friends, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अपनी हेल्थ का और अपनी फैमिली का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं विवेक अर्जुन और मैं आपके StudY BanD YouTube channel पे आप सब लोगों का वेलकम करता हूं। आज है 24 April 2020 एंड, uh, हम जो लेक्चर को चला रहे हैं, आपको बता दूं कि ये new series of education है जिसके अंदर हम डेली के, uh, क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ देखते हैं। देन वी, uh, लास्ट में हम एक मैप करते हैं जो आपको UPSC, SSC, banking and any other state examination में हेल्प करता है। एंड अगर आपने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर कोई चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले हम ये लाइनें देख लेते हैं जो काफ़ी हमें मोटिवेट करती हैं। कहता है, कहती हैं they can not stop me, I will get my education if it is in the home, school और एनी प्लेस। तो कितनी अच्छी लाइनें बोली गई हैं। यहाँ पे मैं दे प्रॉब्लम्स को, ऑब्स्टेकल्स को बोलूँगा, एक ऐसे एक्सक्यूजेस को बोलूँगा जो हमारे सामने हमारे साथ हमेशा रहते हैं। ठीक है, तो मैं बताऊँगा अगर आप में से किसी ने अगर ये चीज़ ठान ली है, डिटर्मिनेशन बना ली है अपनी, या माइंडसेट क्रिएट कर लिया है कि आपने कुछ करना है, आपने अपने गोल को अचीव करना है, ठीक है, तो चाहे कोई भी आपके सामने आ जाए या कोई भी आपको रोके पढ़ने से, मतलब कोई भी प्रॉब्लम आपको रोकती है, कोई सिचुएशन आपको रोकती है, वो तब तक नहीं रोक पाएगी जब तक आप नहीं रुकना चाहोगे। जब आपने ठान लिया और अपने आप को ये समझा दिया है कि they can not stop me, चाहे जितनी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, जितनी बड़ी, अ, सिचुएशन क्रिएट हो जाए, गलत से गलत, वर्स्ट से वर्स्ट, बट मैं नहीं रुकने वाला। I will get my education, मैं पढ़ूंगा और मैं अपने डेली रूटीन का जो मैंने सोचा है मैं उसको अचीव करके रहूँगा, चाहे वो घर हो, चाहे वो एक स्कूल हो और एनी प्लेस हो। तो आपने ये नहीं देखना, कुछ बच्चे होते हैं मैं स्कूल जाऊंगा तो मैं पढ़ूंगा, मैं वहाँ जाऊंगा तो मैं वहाँ पढ़ूंगा, या लाइब्रेरी में जाऊंगा तो पढ़ूंगा, घर पे तो मेरे से पढ़ा नहीं जाता। ठीक है, तो आपने एक्सक्यूज़ नहीं देने हैं। कुछ बोलते मैं घर होता तो मैं शायद पढ़ता, तो ये ये सब चीज़ें आपको रोक नहीं पाएंगी। अगर आपने अपनी एजुकेशन लेनी है, आपने कोई चीज़ पढ़ना है तो आपने वो पढ़ना है। ऐसे करते करते एक दिन ऐसा आएगा कि आप अपने गोल को अचीव कर लेंगे। ठीक है गाइस, तो बढ़ते हैं अपने, अ, नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्वेश्चन आंसर की है। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करें, क्वेश्चन को रीड आउट करें, देन आप क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करें और उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इससे क्या होगा कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और क्वेश्चंस आपको लंबे समय तक याद भी रहेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। कहता है where is the headquarter of United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC। तो United Nation Office on Drugs and Crime का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे, आपने ये बताना है। ठीक है, ऑप्शन देखिए जल्दी से। ए ऑप्शन कहता है फ्रांस, बी ऑप्शन कहता है रशिया, सी ऑप्शन कहता है स्विट्जरलैंड एंड डी ऑप्शन कहता है ऑस्ट्रिया। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए और देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है।
Option D is the correct answer, Vienna Austria. तो वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा, ठीक है। कब फाउंड किया गया था? 1997 में इसको फाउंड किया गया था, आप ये भी याद रखें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है where is the headquarter of Securities and Exchange Board of India, SEBI, जिसे हम शॉर्ट पर हमने कई बार नाम भी सुना होगा सेबी, सीबी, ठीक है, एस ई बी आई। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे आपने वो बताना है, ठीक है। और सबको पहले बता दूं कि कौन सी सिटी में है या कौन सी स्टेट में है, आपने वो बताना है। तो ए ऑप्शन देखिए दिल्ली, बी ऑप्शन कहता है कानपुर, सी ऑप्शन कहता है हैदराबाद एंड डी ऑप्शन कहता है मुंबई। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, Mumbai. Mumbai Maharashtra में इसका आपको हेडक्वार्टर मिलेगा सीबी का, ठीक है, तो सेबी का, जिसे Security and Exchange Board of India. तो कई बार फुल फॉर्म भी आती है तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे, गलती नहीं हो, अगर एग्जाम में आए तो कोई गलती नहीं होनी चाहिए। एंड uh, इसको फाउंड कब किया गया था? 12 अप्रैल 1992 में इसको फाउंड कर किया गया था। एंड आज के टाइम पे इसके चेयरपर्सन कौन है? अजय त्यागी जी इनके चेयरपर्सन है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है what is the India's rank in global social mobility index 2020। तो recently global social mobility index 2020 जो जिसमें इंडिया का कुछ रैंक आया है, वो रैंक कितना आया आपने वो बताना है। ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन कहता है 75, बी ऑप्शन कहता है 76, सी ऑप्शन कहता है 77 एंड डी ऑप्शन कहता है 78। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option B is the correct answer, 76। तो 76 इंडिया का रैंक रहा है ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020 में, ठीक है गाइस। और फर्स्ट रैंक पे कौन आया है आप वो भी थोड़ा ध्यान रखें। डेनमार्क का फर्स्ट रैंक है इसमें, नॉर्वे सेकंड पे है एंड फिनलैंड थर्ड पे है। एंड यस्टरडे हमने किया था ग्लोबल प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020, जिसके अंदर इंडिया का रैंक कितना आया था? 142 इंडिया का रैंक था, इसको भी आप याद रखें। एंड फर्स्ट रैंक उसमें नॉर्वे का फर्स्ट रैंक था एंड फिनलैंड का सेकंड रैंक था, डेनमार्क का वहाँ पे थर्ड रैंक था, ठीक है, इसको भी याद याद रखें। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which country became the first Arab nation to legalise farming for medical, यहाँ पे थोड़ी सी गलत हो गया है स्पेलिंग, <clears throat> तो मेडिकल एंड इंडस्ट्रियल यूज। तो किस कंट्री ने इस कैनबिस को लीगल लीगलाइज, इसकी फार्मिंग को लीगलाइज कर दिया हुआ है और ये ऐसे करने वाली अरब अरब की ये फर्स्ट कंट्री बन चुकी है जो इसकी फार्मिंग करेगी for medical and industry use के लिए, ठीक है। तो वो कौन सी कंट्री है आपने वो बताना है। ऑप्शन देखिए, ए कहता है सीरिया, बी ऑप्शन कहता है जॉर्डन, सी कहता है इसराइल एंड डी कहता है लेबनान। तो कौन सी कंट्री है बताइए, जल्दी से अपना आंसर दीजिए। देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, Lebanon. तो लेबनान कंट्री ने रिसेंटली इसको लीगलाइज कर दिया है, परमिशन दे दी है कि ये फार्मिंग कर सकता है किसके लिए, मेडिकल और इंडस्ट्रियल यूज के लिए, ठीक है, इसको आप ध्यान रखेंगे।
कैपिटल देखेंगे, कैपिटल है इसकी बेरूत, इसकी कैपिटल है, करेंसी लेबनीज पाउंड इसकी करेंसी है, ठीक है। तो आपको याद आ रहा होगा हमने मैप बेस्ड क्वेश्चन में इन, इन कंट्री को कवर किया हुआ है, ठीक है। चलिए मिडिल ईस्ट कंट्री को कवर किया था, उसमें ये भी कंट्री आती है, तो मिडिल ईस्ट कंट्री है, ठीक है, भूलेंगे नहीं आप। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है dash has agreed to buy nine point nine point nine nine percent stake in the Reliance Jio for rupees four three five hundred seventy four crore crore. तो ठीक है, ये अमाउंट आप याद रखेंगे एंड अमाउंट याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, बस एक परसेंटेज आप याद कर सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली टेन परसेंट रिलायंस जियो में शेयर्स जो हैं किस कंपनी के द्वारा रिसेंटली खरीदे गए हैं, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। तो ऐसे करने वाली कौन सी कंपनी है? ऑप्शन देखिए, ए कहता है अमेजॉन, बी ऑप्शन कहता है गूगल, सी ऑप्शन कहता है फेसबुक, डी ऑप्शन कहता है माइक्रोसॉफ्ट। तो किस कंपनी के द्वारा इसको, इसके शेयर्स को खरीदा गया जियो के? तो ऑप्शन देखते हैं, C option is the correct answer, Facebook. तो रिसेंटली फेसबुक ने इसके टेन परसेंट शेयर्स खरीद लिए हैं, कितने? Forty three thousand five hundred seventy four crore में, ठीक है। काफ़ी बड़ा अमाउंट है ये, जिसमें टेन परसेंट फेसबुक ने खरीदा है। तो काफ़ी लंबी सोच रखेगा ये, अभी जल्दी ही आपको हमारे इंडिया में दिखेगा। और जियो भी अपना जियो मार्ट स्टार्ट करने वाला है, देखते हैं कब तक स्टार्ट होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who has launched national programme Vidyadaan 2.0 for inviting e learning content contribution New Delhi. तो न्यू दिल्ली में अभी रिसेंटली एक प्रोग्राम स्टार्ट कर किया गया है विद्यादान 2.0। तो ये इनवाइट कर रहा है ई लर्निंग कंटेंट को, ताकि आपको पता है कि लॉकडाउन लगा हुआ है, काफ़ी सारे स्कूल एंड यूनिवर्सिटीज़ वगैरह बंद पड़ी हैं। तो विद्यादान करके एक न्यू पोर्टल को स्टार्ट किया, एक न्यू प्रोग्राम को स्टार्ट किया गया है। तो ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है आपने वो बताना है, ठीक है। तो ए ऑप्शन कहता है, जल्दी ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन कहता है रमेश पोखरियाल निशांक, बी ऑप्शन कहता है अमित शाह, सी ऑप्शन कहता है राजनाथ सिंह, डी ऑप्शन कहता है निर्मला सीतारमन। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option A is the correct answer, Ramesh Pokhriyal Nishank. तो रमेश पोखरियाल निशांक के द्वारा इसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है, स्टार्ट किया गया है। एंड इनके अंडर कौन सी मिनिस्ट्री आती है वो भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्स, ये इनके अंडर मिनिस्ट्री आती है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, ठीक है, ये मिनिस्ट्री इनके अंडर आती है, इसको आप ध्यान रखेंगे, भूलेंगे नहीं। एंड बाकी भी देख लेते हैं, अमित शाह के अंडर कौन सी आती है, होम मिनिस्ट्री आती है, राजनाथ सिंह के अंडर डिफेंस मिनिस्ट्री आती है एंड निर्मला सीतारमन के अंडर हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री आती है। चलिए अब तो आपको याद होने याद हो जानी चाहिए। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है, वीडियोस को आप देखते रहिए, आप वीडियो को सुनते भी रहेंगे तभी आपको ये क्वेश्चन याद होते रहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है dash state government has started a helpline under serve the senior initiative. तो ये किसके, कौन सी स्टेट के द्वारा इस हेल्पलाइन नंबर को स्टार्ट किया गया है जो serve the senior initiative step step उठाया है?
तो देखते हैं ऑप्शन देखिए उससे पहले ए कहता है जे एंड के, बी कहता है यूपी, सी कहता है हिमाचल प्रदेश एंड डी कहता है दिल्ली। तो जल्दी से आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option A is a correct answer, J and K. तो रिसेंटली जे एंड के ने इसको एक हेल्पलाइन नंबर स्टार्ट किया है जो क्या करेगी, सर्व द सीनियर्स इनिशिएटिव, ठीक है। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इस हेल्पलाइन का, ये हेल्प करेगी, फैसिलिटेट करेगी उन सीनियर सिटीजन को। आपको पता है कि लॉकडाउन के दौरान काफ़ी सारे हमारे सीनियर सिटीजन अपने घर से बाहर नहीं आ पा रहे, वो अपनी जो ज़रूरतों का सामान है वो नहीं प्रॉपरली खरीद पा रहे, तो ये हेल्पलाइन के नंबर ये उनको हेल्प करेगा, चाहे वो मेडिसिन हो, ग्रॉसरी का सामान हो या और अदर एसेंशियल आइटम हो जो वो घर से बाहर आके नहीं ले पा रहे, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which company has announced the launch of its third party boom fact checking system in Bangladesh to discourage the spread of fake news in the country. तो याद रखें आज के टाइम पे जैसा टाइम चल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा लोग लोग क्या हैं जिसमें होते हैं ऐसे लोग जो फेक न्यूज़ को बहुत जल्दी स्प्रेड करते हैं। आपको पता है ये व्हाट्सएप सबसे बड़ा इसमें वो है पोर्टल है। आपने कई बार देखा होगा कि जो अच्छी चीज़ होती है वो ज़्यादा जल्दी स्प्रेड नहीं होती है, ठीक है। बट जो फेक न्यूज़ है या जो गलत बातें हैं वो तो दो मिनट में आप कहीं से कहीं पहुंच जाती है, ठीक है। तो ऐसी कौन सी कंपनी ने अनाउंस किया है कि वो अपना थर्ड पार्टी जो बूम फैक्ट है ये हमारी इंडिया का है, तो याद रखेंगे बूम फैक्ट चेकिंग सिस्टम को बांग्लादेश में लॉन्च किया है ताकि वो ध्यान रख पाए और बता सके कि कौन सी फेक न्यूज़ उनके कंट्री में स्प्रेड हो रही है, ठीक है। तो किस कंपनी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया आपने वो बताना है। ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन कहता है अमेजॉन, बी ऑप्शन कहता है एप्पल, सी ऑप्शन कहता है पेटीएम एंड डी ऑप्शन कहता है फेसबुक। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, Facebook. तो रिसेंटली फेसबुक के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया, लॉन्च किया गया इन बांग्लादेश में, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which country will host the 2022 summer youth Olympic. तो जो 2022 में समर यूथ ओलंपिक होने वाले हैं वो कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, आपने ये बताना है, ठीक है। ऑप्शन देखिए जल्दी से। ए ऑप्शन कहता है सेनेगल, बी ऑप्शन कहता है अर्जेंटीना, सी ऑप्शन कहता है चाइना एंड डी ऑप्शन कहता है स्विट्जरलैंड। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option A is the correct answer, Senegal. तो सेनेगल कंट्री में इस, इस टाइम 2022 में ये summer summer youth Olympic host किए जाएंगे, ठीक है। एंड ये सेनेगल जो कंट्री है हमें कहाँ पे मिलेगी, वेस्टर्न अफ्रीका में ये कंट्री मिलेगी, ठीक है। इसको भी आप याद रखें, वेस्टर्न अफ्रीका में। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, कहता है what is the theme of the world health day 2020। तो जो वर्ल्ड हेल्थ डे 2020 की जो थीम थी इस बार की वो क्या है, आपने वो बताना है। सबसे पहले ऑप्शन देखिए, Universal health coverage everyone else everywhere, B option कहता है depression let's talk, C option कहता है halt the rise beat diabetes, and D option कहता है सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स। सबसे पहले मुझे बताइए जो ये वर्ल्ड हेल्थ डे है ये हम कब सेलिब्रेट करते हैं? ये हम करते हैं सेवन अप्रैल को सेलिब्रेट एवरी ईयर, ठीक है। अब ये क्यों करते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। आ, इसी दिन हम हमने सेवन अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को फाउंड किया गया था 1948 में, सेवन अप्रैल 1948, ठीक है। इसको आप याद रखेंगे, इसलिए इस दिन को वर्ल्ड हेल्थ डे को as a world health day celebrate करते हैं, ठीक है। तो जल्दी से आंसर दीजिए, जो थीम है इस साल की वो क्या थी। तो देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, support nurses and midwives. तो सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स इसकी थीम है 2020 की, ठीक है। और इसको हर साल मनाया जाता है सेवन अप्रैल को, जैसे मैंने बताया कब फाउंड किया गया था इसको, डब्ल्यू एच ओ को सेवन अप्रैल 1948 को, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है UN English language day 2020 is celebrated every year on dash. तो यूएन इंग्लिश लैंग्वेज डे, जो इंग्लिश लैंग्वेज डे है या इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज डे 2020, इसको हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। कब करते हैं वो आपने बताना है। ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन कहता है 21 अप्रैल, बी ऑप्शन कहता है 22 अप्रैल, सी कहता है 23 अप्रैल एंड डी ऑप्शन कहता है 24 अप्रैल। तो जल्दी से अपना करेक्ट आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option C is the correct answer, 23 April. तो 23 अप्रैल को हर साल UN language day in English language day celebrate करते हैं, जिसे हम इंग्लिश डे भी बोलते हैं या आप कह लो इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज डे भी बोलते हैं, ठीक है। तो 23 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं। रिसेंटली आ, आ, कल ही इसको सेलिब्रेट किया गया है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, this is our last question and it is map based question. जैसे कि हम डेली एक मैप क्वेश्चन करते हैं। कहता है Tajikistan is a country located in Central Asia. Tajikistan shares its land border with dash. तो तजाकिस्तान कंट्री किसके साथ अपने इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करती है आपने वो बताना है, ठीक है। ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन कहता है Pakistan, B second sorry option नहीं स्टेटमेंट कहती है, ए स्टेटमेंट कहती है पाकिस्तान, सेकंड स्टेटमेंट कहती है अफगानिस्तान, थर्ड स्टेटमेंट कहती है चाइना, फोर्थ स्टेटमेंट कहती है ईरान। तो ऑप्शन देखिए कौन सी स्टेटमेंट ठीक है वो बताना है। A is only one, B is only two, C is both one and two and D option is both second and third statement. तो जल्दी से अपना करेक्ट आंसर दीजिए एंड देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, both second and third. तो जो सेकंड स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखते हैं सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट क्या है। सेकंड स्टेटमेंट कहती है अफगानिस्तान एंड थर्ड स्टेटमेंट कहती है चाइना। तो both China and Afghanistan shares its international border with Tajikistan. तो इसको आप याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है।
आइए अब तजाकिस्तान के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। कैपिटल देखिए, कैपिटल है Dushanbe is the capital of Tajikistan. Currency क्या है, करेंसी क्या है वो देख लीजिए, तजाकिस्तानी सोमोनी। तो सोमोनी करेंसी है, इसको याद रखें, इंपॉर्टेंट है। करेंसी कैपिटल इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक और चीज़ देख लीजिए, जो तजाकिस्तान कंट्री है इंटरनेशनल फोर कंट्रीज़ के साथ अपना इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करती है। वो कंट्री कौन कौन सी है उसका उनको भी देख लेते हैं, China, Afghanistan, Uzbekistan and Kyrgyzstan. ठीक है, अब थोड़ा इसको मैप में देखते हैं ताकि आपको थोड़ा लंबे समय तक याद रहे। तो ये आपके सामने है तजाकिस्तान, आप देख पा रहे होंगे दिस इज़ तजाकिस्तान एंड ये उसकी ने-, नेबरिंग कंट्री है। ये अफगानिस्तान के साथ अपना लैंड बॉर्डर शेयर कर रहा है, यहाँ पे चाइना के साथ कर रहा है, ऊपर किर्गिस्तान के साथ कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे उज़्बेकिस्तान के साथ कर रहा है। तो ये आपको याद होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। आइए अब थोड़ा सा इंडिया के मैप के साथ देख लेते हैं। ये है हमारी प्यारी कंट्री इंडिया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बॉटम में है ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया के कंपैरिजन देखेंगे तो ये है तजाकिस्तान, ठीक है। हमारा जो बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ टच करता है उसके नेक्स्ट ही तजाकिस्तान के साथ ये, अ, टच करता है अफगानिस्तान, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर होगा एंड थैंक यू गाइस। अगर वीडियो आपको पसंद आई है और अगर वीडियो की अगर आपको पीपीटी फाइल चाहिए तो आप मेरे साथ telegram group पे कनेक्ट हो सकते हैं, मेरे साथ फेसबुक पे कनेक्ट हो सकते हैं, मेरे साथ यूट्यूब पे कनेक्ट हो सकते हैं और इन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, तो जल्दी से जाइए और कनेक्ट हो जाइए। अगर कोई, अ, चैनल पे नया है, फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आती है तो, अगर वीडियो पसंद नहीं आती है तो वीडियो को डिसलाइक करें। डिसलाइक क्यों किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि मैं आने वाले टाइम में इसको ठीक कर सकूं और आपको अच्छे से प्रेजेंट कर सकूं। So thank you guys, stay home, stay safe, stay healthy, bye bye.